Holi का त्यौहार आने वाला है तो हर घर में गुजिया तो बनती ही है। तो आज हम इस वीडियो में बहुत ही खस्ता व टेस्टी Suji-mawa Gujiya बनाने जा रहे हैं, वो भी बहुत ही इजीली बिना बहुत ज़्यादा मेहनत किए हुए। Hello friends, welcome to Edneet. Vegetarian recipes, traditional recipes व हेल्थ टिप्स के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, नीचे दिया गया रेड बटन टच करके। गुजिया बनाने के लिए हमने लिया है दो कप मैदा, तीन चौथाई कप Mawa, एक चौथाई कप सूजी, तीन चौथाई कप चीनी पाउडर, कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल व बारीक कटे हुए बादाम, दो चुटकी नमक और दो इलायची के दाने पीस लिए हैं। इसके अलावा देसी घी और तलने के लिए तेल। पहले हम आटा लगा लेते हैं। दो कप आटे में दो से तीन चुटकी नमक डालेंगे। इसे आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आटे के बीच में हम ऐसे छोटा सा गड्ढा बना लेंगे। हमें मोइन लगाना है। मैं मोइन लगाने के लिए देसी घी ले रही हूँ, आप ऑयल भी ले सकते हैं। शुरू में हमने दो चम्मच देसी घी लिया है। इसे आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी घी कम है, हम इसमें और देसी घी डालेंगे। हमने इसमें और घी डाल लिया है। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब चेक कर लेते हैं कि मोइन प्रॉपरली लगा है या नहीं। ये देखिए, इस तरह से मुट्ठी बंद करने पर आटा बिखर नहीं रहा है। इसका मतलब है कि हमारा प्रॉपर मोइन लग चुका है। हमने इसमें टोटल मिलाकर छः चम्मच देसी घी डाला है। अब हमें सख्त आटा गूंथना है। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और आटा मिक्स करते जाएंगे। आटे में तीन चौथाई कप पानी यूज़ हुआ है। अब हम इसे थोड़ी देर गूंथ लेंगे। आटा सख्त रखने से इसे बेलना इजी होगा। आटा गूंथ गया है। अब हम इसको ढककर 20 से 25 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। एक पैन में दो चम्मच देसी घी गरम कर लेंगे। हम घी में एक चौथाई कप सूजी भून लेंगे। सूजी को हम लो मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। सूजी को चलाते हुए भूनें जिससे कि ये जले ना।
सूजी का कलर हल्का ब्राउन हो गया है और इससे अच्छी सी खुशबू आनी भी शुरू हो गई है। तो अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। हमें यहाँ पर सूजी को बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। इसे डार्क ब्राउन नहीं करना है। जैसे ही इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा और इससे खुशबू आनी शुरू हो जाएगी, हम इसे निकाल लेंगे। अब हम यहाँ पर कद्दूकस किया हुआ खोपरा और कटे हुए बादाम भून लेंगे। इन्हें हम ड्राई रोस्ट करेंगे। इन्हें भी हम लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भूनेंगे। एक से डेढ़ मिनट भूनने के बाद ही इससे अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो गई है। अब हम इसे भी निकाल लेंगे। जिस बर्तन में हमने सूजी निकाली है, उसी के ऊपर हम ये ड्राई फ्रूट्स भी डाल लेंगे। ड्राई फ्रूट्स का अमाउंट आप अपनी इच्छा से ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर 10 से 12 बादाम लिए हैं और लगभग आधा कटोरी कद्दूकस किया नारियल लिया है। अब हम खोए को भूनेंगे। इसके लिए हम खोए को क्रम्बल करके डालेंगे, यानी कि हमें इसके छोटे छोटे टुकड़े करके डालने हैं, या फिर आप इसे कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर घर का बना मावा यानी कि खोया यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि घर पर बना मावा प्योर होता है। वैसे भी घर पर मावा बनाना बहुत ही इजी है। मावा बनाने का वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। जब हम मावा भूनते हैं तो थोड़ी देर में ये स्टिकी हो जाता है। हमें इस स्टेज में गैस ऑफ नहीं करनी है, हमें इसे थोड़ी देर और भूनना है। यहाँ पर मावा स्टिकी हो गया है और स्पैचुला से चिपक रहा है, तो मैं एक चाकू की मदद से इसे उतार लूँगी और मावा को टैप करते हुए भूनूंगी। मावा भूनते हुए हम ज़रूरत के अनुसार फ्लेम को लो टू लो मीडियम करेंगे। देखिए हमारा मावा अब स्टिकी नहीं रहा है, ये कैसा खिला खिला हो गया है। अब हमें इसे लो फ्लेम पर भूनना है जब तक कि इसका कलर लाइट ब्राउन ना हो जाए। मावा भूनते हुए मुझे लगभग सात मिनट हो गए हैं और इसका कलर भी लाइट ब्राउन हो गया है जैसा मुझे चाहिए था। तो अब हम गैस बंद करके इसे भी बर्तन में निकाल लेते हैं। मावा भूनते हुए ध्यान रखिएगा कि इसे हमें लगातार चलाते हुए भूनना है, नहीं तो ये जल जाएगा और इसे हमें ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो हमारी गुजिया बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। मावा को भून के हमने उसी बर्तन में डाला है जिसमें हमने सूजी व ड्राई फ्रूट्स निकाले हैं। अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
जब ये हमारी स्टफिंग थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी तब हम इसमें ये शुगर पाउडर भी डाल लेंगे। मैंने यहाँ पर तीन चौथाई कप शुगर पाउडर डाला है। आप शुगर पाउडर की जगह बूरा चीनी भी ले सकते हैं। अब हम इसमें इलायची पाउडर डाल लेंगे। यहाँ पर दो इलायची के दाने पीस लिए हैं, वो हमने इसमें डाले हैं। शुगर पाउडर बनाने के लिए आप चीनी को ग्राइंडर में पीस लें। ये हमारी स्टफिंग रेडी हो गई है। अब हम इसे साइड में रख लेते हैं और गुजिया बनाते हैं। आटा गूंथे हुए 20 मिनट हो चुके हैं, ये रेडी है। तो अब हम इसे दो हिस्सों में तोड़ लेंगे। गुजिया बनाने में सबसे ज़्यादा टाइम लगता है उसकी छोटी छोटी रोटियां बेलने में। बस हम आज उसी काम को फास्ट कर लेंगे। आज जिस मेथड से हम गुजिया बनाने जा रहे हैं उसमें सांचे की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास सांचा ना हो तो भी आप आराम से बहुत अच्छी गुजिया बना सकते हैं। हम एक बड़ी सी लोई बनाएंगे और उसको बेल लेंगे। हमें इसे पतला बेलना है, हम इसे जितना बड़ा बेल सकेंगे उतना बेल लेंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसे बेलने के लिए ना तो हम सूखा आटा लगा रहे हैं ना ही तेल लगा रहे हैं। फिर भी हम इसे बहुत आसानी से बेल पा रहे हैं क्योंकि हमने आटा सख्त गूंथा है। हमें इसे बेलते हुए एक बात का ध्यान रखना है कि हमें इसे बिल्कुल बराबर बेलना है। ऐसा नहीं करना है कि एक तरफ से मोटा और एक तरफ से पतला। हमें इसकी मोटाई इतनी रखनी है या इससे कम रखनी है। ये देखिए, हमने इसे इतना बड़ा बेल लिया है। अब हम एक कटोरी से इसे कट कर लेंगे कुछ इस तरह से। अगर आपके पास कटर हो तो उसे यूज़ करके ये काट लें। एक्स्ट्रा आटा हम इस तरह से निकाल लेंगे। अब जो छोटी छोटी रोटियां बनी हैं इनके बीचों बीच हम स्टफिंग डाल लेंगे। बहुत ज़्यादा स्टफिंग ना डालें, नहीं तो ये बाहर निकल जाएगी। मैं यहाँ पर इसमें एक बड़ा चम्मच स्टफिंग डाल रही हूँ। स्टफिंग डालते समय ध्यान रखें कि वो साइड में ना गिरे, नहीं तो गुजिया तलते समय खुल जाएगी।
गुजिया को चिपकाने के लिए इस तरह से किनारों पर पानी लगा लेंगे।
अब इसे आराम से उठा के इस तरह से बंद कर लेंगे और इसकी साइड्स को दबा के चिपका देंगे। अब हम एक फोर्क लेंगे और इस तरह से दबाते हुए इसे बंद कर लेंगे।
ये देखिए, बिना सांचे के भी हमारी गुजिया कितनी सुंदर बनी है। इस तरह से सारी गुजिया बनाकर एक साफ कपड़े पर रख लें। गुजिया फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल गरम कर लिया है। अब हम इसमें गुजिया डाल लेते हैं। गुजिया फ्राई करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा गरम तेल नहीं चाहिए, मीडियम गरम तेल में हम गुजिया फ्राई करेंगे। फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। हम साइड से इस तरह से गरम तेल गुजिया पर डालेंगे, पर एक से डेढ़ मिनट के लिए हम इसे बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे, नहीं तो गुजिया फट सकती है। तेल में एक साथ बहुत सारी गुजिया ना डालें। जैसे जैसे गुजिया पकेगी ये फूल कर ऊपर आना शुरू हो जाएगी। लगभग डेढ़ मिनट के बाद हम गुजिया को पलट लेंगे। अब लगभग डेढ़ से दो मिनट तक हम इसे फ्राई होने देंगे। अब इसके बाद हमें गुजिया को पलट पलट कर फ्राई करना है। हमें गुजिया को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। ये देखिए, गुजिया का परफेक्ट कलर आ गया है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। निकालते हुए इस तरह से साइड में लगा के रखेंगे, जिससे कि सारा एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाएगा। गुजिया को तलने में टोटल मिलाकर छः से सात मिनट का समय लगा है। इस तरह से हम सारी गुजिया तल लेंगे। इस तरह से आप आसानी से गुजिया बना सकते हैं। ये गुजिया बहुत ही खस्ता और टेस्टी बनेगी और ये फटेंगी भी नहीं। मेरे पास स्टफिंग का मटेरियल बच गया है, जिसे मैंने एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके फ्रिज में रख लिया है। इसे हम एक हफ्ते के अंदर फिर से यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe my channel. Thanks for watching.